एसएससी स्टाफ सिलेक्शन कमीशन का एक पेपर करवाती है सीजीएल कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल, जिसको ना पता उसमें जिस बच्चे ने कोई भी ग्रेजुएशन कर रखी है, कहीं से भी चाहे उसने नकल से ग्रेजुएशन क्यों ना करी हो और उसके कितने भी परसेंटेज क्यों ना आए हो, अगर उसने पास किया है तो इस एग्जाम को दे सकता है। बीएससी, बीटेक, बीए हर कोई दे सकता है। पीएचडी वाले और आईआईटीएन भी इसको भरते हैं आजकल, ठीक है। क्यों भरते हैं वो कि इसमें तीस डिपार्टमेंट्स हैं, तीस डिपार्टमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट के, स्टेट गवर्नमेंट के नहीं। स्टेट गवर्नमेंट की भर्तियों का बहुत बड़ा बुरा हाल है, कम आए वैकेंसी, लेकिन हर साल आती हैं, टाइम से आती है, रेगुलर आती हैं। पिछले साल भी आठ हजार वैकेंसी आई थी, आठ हजार से ज्यादा थी, और दो हज़ार चौबीस में भी जहां तक हमारा अंदाजा है कि आठ से दस हजार वैकेंसी तो कम से कम आएंगी मिनिमम, इतनी वैकेंसी तो है ही है। अब इन तीस डिपार्टमेंट्स में, जिसमें एक्साइज, इनकम टैक्स, कस्टम हो गया आपका, सेंट्रल सेक्रेटरीट हो गया, और ये बहुत सारे डिपार्टमेंट हैं, इनके लिए बच्चे पेपर देते हैं। हालांकि इन तीस डिपार्टमेंट के अलावा भी चौबीस पच्चीस डिपार्टमेंट ऐसे हैं जिनका पेपर एसएससी नहीं करवाती, जैसे कि आपका एग्रीकल्चर हो गया, एफसीआई फूड कॉर्पोरेशन इंडिया हो गया, आपके इसरो का पेपर हो गया, और भी बहुत सारे डिपार्टमेंट हैं। इन तीस डिपार्टमेंट में आपको भर्ती एसएससी के थ्रू मिलती है, ग्रुप बी की पोस्ट है। अब सीजीएल का जो पेपर है वो बन चुका है वन डे एग्जाम। एक जमाना था कि पहले प्री देता था बालक, फिर मेंस देता था, दो दो इंग्लिश का पेपर अलग, मैथ का अलग, फिर उसके बाद वो इंटरव्यू देता था। इंटरव्यू खत्म हुआ, डिस्क्रिप्टिव आया। अब इन्होंने क्या कर दिया है एसएससी वालों ने, पैटर्न तो देखो चेंज नहीं होने वाला, कि प्री की कर दी इज्जत खत्म, प्री कर दिया क्वालिफाइंग, कि भाई हम प्री के मार्क्स आपके मेरिट में जोड़ेंगे नहीं। प्री के बाद होगा आपका मेंस, और मेंस के बाद ना हम इंटरव्यू लेंगे ना हम कोई डिस्क्रिप्टिव कराएंगे, सीधा नौकरी देंगे और फायर करके फटाफट देंगे। तीन सौ नब्बे नंबर का टोटल मेंस है। इन तीन सौ नब्बे में से जिसके जितने ज्यादा नंबर उसकी उतनी बढ़िया पोस्ट, उसकी उतनी बढ़िया नौकरी, बात खत्म। यानी कि वन डे एग्जाम हुआ कि नहीं। लेकिन प्री क्वालिफाई करना भी किसी जंग से कम नहीं है। क्यों? क्योंकि प्री की कट ऑफ पहुंचा दी इन्होंने डेढ़ सौ प्लस। <laughs> अब बेचारे जो कमजोर बालक हैं वो दो सौ में से डेढ़ सौ कट ऑफ देख के ही जो है उनकी हालत खराब हो जाती है। क्यों? कि पेपर का लेवल कर दिया आसान, और जैसी पेपर का लेवल आसान हुआ कट ऑफ पहुंच गई आसमान पे। ठीक है भाई, तो सीजीएल और सीएचएसएल की कट ऑफ बहुत ज्यादा हो चुकी है, इसलिए जो है बच्चे बहुत मेहनत करते हैं इस एक एग्जाम में सिलेक्ट होने के लिए। ऐसे ऐसे बालक हैं जो तीन तीन चार चार साल तैयारी करने के बाद सीजीएल में सिलेक्ट होते हैं। लोग कह देते हैं कि सीजीएल तो दो तीन महीने का खेल है, होते हैं एक्सेप्शन हर जगह होते हैं, हम भी एक्सेप्शन निकले हैं, लेकिन हमारे जैसे बहुत सारे थोड़ा ना निकले हैं। ठीक, एक बच्ची थी, अभी जैसे अभी रिजल्ट आया दो हज़ार तेईस का, तो वो दो हज़ार बीस में हमसे पढ़ी थी, अब जाके उसके नंबर कितने बने, तीन सौ अड़तालीस नंबर बने हैं। ठीक है भाई, मतलब उसका सिलेक्शन तो हो गया था पर ड्रीम पोस्ट नहीं मिली थी। तो जो ये दो तीन साल की मेहनत के बाद अब जाके जो है तीन सौ अड़तालीस नंबर आए, वो ऑल इंडिया टॉप टेन में है, ऑल इंडिया में। तो बच्चे वो भी हैं जो एक छोटी मोटी जॉब ले चुके हैं और उसके बावजूद भी तैयारी कर रहे हैं और तीन दो तीन साल से लगातार लगे हुए हैं। आपका सिलेक्शन, आपका जो, जो कंपटीशन है वो केवल फ्रेशर बच्चों से नहीं है, जो ऑलरेडी सिलेक्ट हो चुके हैं, दुनिया भर के टीचर से पढ़ चुके हैं, पूरा यूट्यूब खान चुके हैं, उनसे भी आपका जो है कंपटीशन है।
अब हम मैथ्स के टीचर हैं, आप मेरा नाम जानते ही होंगे भाई, चैनल पे भी लिखा हुआ है। अब जो है एसएससी में मैं केवल जो है बात करता हूं मैथ्स के सेक्शन की। अगर हम प्री का पेपर भी ले लें, ध्यान से सुनिएगा, प्री का पेपर, तो प्री के पेपर में जब से ऑनलाइन पेपर आना शुरू हुआ है कम से भी कम 40 शिफ्ट तो बनती ही बनती हैं। आप कहोगे सर इतनी ज्यादा शिफ्ट क्यों, ऑफलाइन तो तीन ही शिफ्टों में पेपर हो जाता था, ऑफलाइन में पर्चे पे पेपर होता था, अब कंप्यूटर में पेपर होता है, तो कंप्यूटर इतने ज्यादा थोड़ा ना आएंगे हमारे देश में। अब 40 शिफ्टों में पेपर होता है, फॉर्म भरते हैं 25 लाख बालक कम से भी कम सीजीएल में। 25 लाख में से 10 लाख ही मुश्किल से पेपर देने पहुंचते हैं और 10 लाख में से 10,000 की ही फाइनल नौकरी लग पाती है। हर शिफ्ट में 25 क्वेश्चन होंगे, मैं केवल प्री की बात कर रहा हूं, 25 क्वेश्चन, और कितने 40 शिफ्ट हैं, तो यानी कि हर साल 1000 सवाल पैदा हो जाते हैं केवल सीजीएल के। 2018 से जब से टीसीएस ने पेपर करवाना शुरू किया तो 2018 बीता, 19 बीता, 20 बीता, 21 बीता, 22 और 2-3 महीने पहले 30 का भी पेपर हो गया। तो 6 साल में हो गए 6000 क्वेश्चन, ठीक है। और ये जो क्वेश्चन है 6000 प्लस क्वेश्चन पिछले 6 सालों में केवल प्री के एग्जाम के दौरान पैदा हुए, प्री प्री के सवाल, ओनली सीजीएल के। सीजीएल के अलावा सीएचएसएल के भी 6000 जोड़ लो, एमटीएस के भी जोड़ लो इतने ही, सीपीओ के थोड़े कम है, ढाई तीन हजार सीपीओ के जोड़ लो, तो ये सवाल सारे के सारे मिलाकर पिछले 6 साल में 20,000 प्लस पहुंच जाते हैं। कम से कम बता रहा हूं मैं, कम से कम सारे मिलते जुलते एग्जाम के। अब 20,000 सवाल करना ना तो कोई समझदारी का काम है, ना ही ये प्रैक्टिकल है और ना ही जरूरत है। तो हमारा जो काम है एज ए टीचर वो यही है कि बच्चों को कम पढ़ाया जाए और रिजल्ट उतना ही निकले जितना 20,000 सवाल सॉल्व करने से निकलेगा। ये मेरा मकसद है और मैं उसी मकसद के लिए काम करता हूं। अब इन 6000 क्वेश्चंस में से, अब इसमें प्री का ये मेंस का नहीं जोड़ा, अगर मैं मेंस के भी जोड़ूं तो कम से कम 1000 क्वेश्चन आपके मेंस के भी निकल के आएंगे, 1000 क्वेश्चंस। मेंस की बात अलग है। अब हमने एक काम किया, पहले ही मैंने आपको बताया था कुछ महीने पहले, और अब जाके वो जा काम पूरा हुआ है। इन 6000 क्वेश्चन को मारो गोली, 6000 में से आधे से आधे क्वेश्चन बहुत फालतू इजी है और एक एक क्वेश्चन कई कई बार रिपीट हो, हो, हुआ है। 6000 में मैंने और हमारी पूरी टीम ने मिलकर 2-3 महीने तक क्वेश्चन को फिल्टर करे और उसमें से केवल 3000 सवाल छांटे कि बस ये 3000 सवाल आपको करने हैं, आधे कर दिए जस्ट केवल प्री के बच्चों के लिए। और वो 3000 सवालों को कंपाइल करके चैप्टर वाइज हिंदी में भी और इंग्लिश में भी बेहतरीन एग्जाम वाले सॉल्यूशन के साथ, बुकिश वाले कबाड़ा सॉल्यूशन के साथ नहीं, एग्जाम ओरिएंटेड सॉल्यूशन के साथ CGL PRACTICE KING की एक बुक तैयार करती है।
कुछ दिन पहले सीजीएल के सीजीएल और CHSL mains practice king, CPO practice king, और अब आपके सामने पेश है CGL PRACTICE KING BOOK। ठीक है भाई, तो ये हमने इसका एक कवर भी करवाया, गिफ्ट भी, और मैं इसको आपके सामने खोल देता हूँ सभी बच्चों के लिए। देख लो, बैंगनी कलर का इसका कवर है, ये देखिए CGL PRACTICE KING। हम सभी बच्चों के लिए जो सीजीएल 2024 की तैयारी करेंगे आज अभी से, उन सभी बच्चों के लिए बुक डेडिकेटेड है। सीजीएल की एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो ये एकमात्र बुक आपके लिए सबसे ज्यादा हेल्पफुल है और रामबाण है ये एक बुक। मैंने आपके जस्ट काम, अब पूरा एंड तक देखना, केवल बात इतनी नहीं है, बात इससे यहाँ से शुरू होगी, अभी कहानी तो अभी शुरू होगी। सीजीएल के 3000 best question chapter wise Hindi English दोनों ही भाषाओं में एक सिंगल जगह हमने कंपाइल कर दिए सारे ही चैप्टर के सॉल्यूशन के साथ। सॉल्यूशन, अ, बेसिक वाला भी है और अल्टरनेटिव एग्जाम ओरिएंटेड सॉल्यूशन भी है। सीजीएल में केवल अब यही बुक चलेगी। अगर आपको सीजीएल निकालना है, प्री कम से कम क्वालिफाई करना है, तो आप इस बुक को जरूर सॉल्व करें। ठीक बात, चैप्टर वाइज 3000 बेस्ट क्वेश्चन हमने छांटे हैं। अब एक टाइप, एक टाइप का एक ही लैंग्वेज का थोड़ा डाटा चेंज करके 10 सवाल पेपर में आ रखे हैं, तो 10 में से हमने 2 उठा के डाल दिए, बाकी 8 को करने की जरूरत नहीं है। तो इस तरीके से क्वेश्चन भी कम हो गया और आपको रिजल्ट भी उसी के बराबर मिलेगा। 2018 से लेकर 2023 जो अभी लेटेस्ट पेपर हुआ उसके क्वेश्चन भी इसमें कंपाइल किए हैं। चलिए, अब इस बुक का फायदा क्या है? प्री की बात बता रहे हैं, 3000 क्वेश्चन इस बुक में है। मान लो पकड़ लो कि आपने सिलेबस पूरा कर लिया है या थोड़ा बहुत भी आपने पढ़ा है, तो एक दिन में आप 100 क्वेश्चन तो लगा सकते हो। प्री का क्वेश्चन थोड़ा आसान होता है, 3 घंटे का समय दे सकते हो कम से कम, 2.5 से 3 घंटे। अगर आप एक दिन में 100 क्वेश्चन सॉल्व करोगे तो मात्र 30 दिन में आपके 3000 क्वेश्चन पूरे हो जाएँगे। और 3000 क्वेश्चन पूरे होने से आपका जो कॉन्फिडेंस होगा वो सातवें आसमान पे होगा कि बच्चे की साइकोलॉजी कैसे काम करेगी। मैंने सीजीएल के 3000 क्वेश्चन लगा लिए प्री के, अब सीएचएसएल का तो मैं कर ही लूँगा, मैं सिलेक्शन पोस्ट का कर ही लूँगा, मैं एमटीएस का कर ही लूँगा, सीपीओ का प्री भी मैं कर ही लूँगा। तो साइकोलॉजी आपके जब दिमाग में बैठेगी तो आपको कॉन्फिडेंस बूस्ट होगा। तो मात्र एक महीने में आप सीजीएल के प्री ला क्लियर करने लायक कॉन्फिडेंस अपने अंदर ला सकते हो इस बुक से प्रैक्टिस करके। प्री और मेंस के लेवल में बहुत ज्यादा फर्क नहीं है भाई, 2-3 सवाल ही मेंस के पेपर में अच्छे आते हैं, बाकी जैसा प्री है वैसा ही मेंस है, उल्टा मेंस ज्यादा आसान आया है। ठीक है, इस बार का मेंस थोड़ा ठीक-ठाक बनाया है। चलिए, best collection of latest pattern question asked by TCS। 2018 से पहले के क्वेश्चन को हमने पूरी तरीके से हटा दिया है और हर किसी भी टाइप को यहाँ पे मिस नहीं किया गया है, हर टाइप का क्वेश्चन डाला गया है। अब जो टाइप बहुत ज्यादा रिपीट हो रहे हैं उस पे एक से ज्यादा तीन तीन चार चार सवाल भी हमने डाले हैं, अर्थमेटिक में और एडवांस में भी। अब असली जो अनाउंसमेंट है This book contains everything that you need. क्यों? क्योंकि इसमें तीन हजार बेस्ट सवाल भी हैं और उनके सॉल्यूशन भी हैं, उनके बेस्ट सॉल्यूशन भी हैं। जैसे मैं आपको दिखाऊंगा, अब यहां पे जो है जैसे करना चाहिए, हमने कोई एक्स मान के नहीं करवाया, हमने कोई लेट करके नहीं कराया। जैसे हम एग्जाम में करते हैं परसेंटेज और रेशियो से जो हम तीर घुमाते हैं, हम बढ़ाते हैं, वो सारी चीज यहां पे लिखी हुई है। हाँ, बस आपको समझाने के लिए बुक में लिखना पड़ता भी पुराना ये था, नया ये था, ये परसेंटेज इंक्रीज हुआ, ठीक है ना। कंसेप्ट भी लिखा हुआ है कि सेल बराबर रेवेन्यू बटे प्राइस का कंसेप्ट भी लिखा हुआ है और उसका सोल्यूशन भी है। इसलिए मैं कहता हूं, ठीक है भाई, एक ही सवाल के दो दो सॉल्यूशन भी है। जैसे कि यहां पे परसेंटेज का बेसिक से बताया गया और यहां एलिगेशन मेथड से भी इस सवाल को एक्सप्लेन किया गया है। तो अगर एक एक सवाल के दो दो तीन तीन सॉल्यूशन भी देखने को मिलेंगे, एक्स वाला तो नहीं मिलेगा आपको, आपको वही मिलेगा जो आपको एग्जाम में करना है, बहुत डिटेल में समझाया गया है, ठीक है भाई। एक बात और बतानी है कि अर्थ, अ, पूरे अर्थमेटिक मैथ की जो नींव है वो इन दो चैप्टर में छुपी हुई है, परसेंटेज और रेशियो। जिस बच्चे का परसेंटेज रेशियो मजबूत, वो अर्थमेटिक खींच ले जाएगा। तो कुछ दिन पहले हमने परसेंटेज और रेशियो की पूरी डेडिकेटेड बेसिक वीडियो अपलोड करवाई थी, सभी के लिए पब्लिक में फ्री नहीं है। जो हमारी बुक है ये वाली भी और इससे पुरानी वाली भी, उसमें दो क्यूआर कोड दिए गए हैं। आप जैसे उन क्यूआर कोड को स्कैन करोगे यूट्यूब पे आप पहुंच जाओगे। परसेंटेज का सारा बेसिक थ्योरी और टाइप वाइज सीक्वेंस में सवाल जो हम कैरिबिल एप्लीकेशन पे पढ़ाते हैं, उस लाइव बैच की ही वीडियो यहां पे एक साथ पच्चीस घंटे के आसपास अपलोड कर दी है हमने। तो जो बच्चा अर्थमेटिक जानता ही नहीं है बिल्कुल भी, वो परसेंटेज और रेशियो इन दोनों फ्री लेक्चर से पढ़ सकता है। परसेंटेज और रेशियो दोनों ही, रेशियो का भी दस बारह घंटे का लेक्चर है, सभी बच्चों के लिए फ्री है। इस बुक में भी हमने क्यूआर कोड डाला है, इस वाली में भी और पुरानी किताबों में भी है, ठीक है भाई। चलिए।